जोलपूर के नीता जी सुभाश्वन्र रबोस केंदरी जेल में स्वास अप्रस्टिक्शन शिवर का आज़ुन हुआ कैदियों के लिए स्वास अप्रस्टिक्शन शिवर लगाए गया था तेवारी फाउंडेशन को दुराज समय का आज़ुन किया गया इसमें लगभग धाई सो बंदियों का स्वास परिक्शन किया गया उन्हें दवाईयां अपलब्द कराई गए नीजी और सरकारी इस्पिताल के विशेशाग यहां पर कैदियों के स्वास परिक्शन के लिए पहुँचे आज हम लोगों ने तिवारी फांडेशन के दुवारा जेल परिसासन में 2800 बंदियों का स्वास परिक्शन के दौक्टर जिसमें की टीम पूरी हमारी 28 डाक्टरों की टीम है इसमें हमारा परिसासनिक और प्राइबेट डाक्टर सब मिलाकर सबका सहयोग रहा है उद्देश यही है कि सभी का इलाज अच्छा हो और इसके बाद हम लोग की संस्ता निरंतर ऐसी कार करते रहे है शेलें तिवारी अज सेंटर जेल जबलपूर में तीन अपरेल को स्वास सिविर लगाया गया है इसमें गौर्मेंट की संस्ता हैं और प्राइविट संस्ता हैं दोनों का इन्वाल्मेंट हैं दोनों का पार्टिसिपीशन है प्राइवीट संस्ता में, गएलेकस्य हास्प इल की तरफ से हैं, मेट्व बहुते की तरफ से हैं, और गवर्णमेंट में, विक्टोरिय हास्प इलन वाले इंटी वाले जित्ती भी प्रकार की विधाय होती है लगभग लगभग दस प्रकार की विधाओं के डाक्टर्स यहां पे अपने पेरा मेडिकल बरकर के साथ में कारगार में इसको आजकल सुधार ग्रेब बोला जाता है वहां के बंदियों की परिक्षन करके दवाईय और है रगए रधान करने करें यहां पर जो गटर कैमायोजित की और तौई में ब्दियों को अपनी लिया रहती हैं लग लय चालकर करने के लिए कि वह पूला जो सबकर रहती है तो पूरी प्रकास्न सिफस्वारौ सब बताया है है डक्ता सांजय जेन विक्टोरिया प्लेम्स की जाल से जेल में ब्रहद सिविर का अजिया गया है स्वाथ्सिवीर इस स्वाथ्षिविर में मेदिकल कालिज एब़न विक्टोरिया से एवं कुछ प्राइवेट अस्पटालों से चिकित सब इसे सग्या आए हैं जिसमें बंदियों को प्चार किया दिया जा रहा है कुछ बंदी ऐसे होते हैं जैसे जेल में हमारे हैं एंड डॉक्टर है और इस्पेसलिस्ट के लिए रिफर करना पड़ता है तो पुलिस गार्ड के मारफ़त जाते हैं एक बार में दो-चार बंदियों को ही चेक अप होता है परन्तु ये केंप लगाने से बंदियों को एक सा जबलपूर से आशीश बातरी की रपोर्ट